ओए होए होए, ये देखो भटूरे में भरे छोले, साथ में ली एक प्याज, चटनी और तो जी हम पहुंच चुके हैं इस टाइम choco divine में, और शेक्स के साथ ही यहाँ पे जो मिल रहे हैं मशहूर दिल्ली के chole bhature. एक बार मैं आपको लोकेशन समझा दूं इसकी अगर, तो ये जो सीधी रोड है ये नीलम से जो पेट्रोल पंप आता है, नीलम फ्लाईओवर से faridabad में, वहाँ से आपको पेट्रोल पंप से राइट लेना है और थोड़ी सी आगे आके आपको ये नज़र आ जाएगा choco divine. इसको गुरुद्वारा वाली रोड भी बोलते हैं NIT 5 में।
Hello, my name is Avnish. ये choco divine आप देख सकते हैं। choco divine का ऑनर 3 साल से रह चुका हूँ मैं। पर ऑनर रहने के बाद मेरे को एक चीज़ का रियलाइज़ हुआ कि मेरे पास जो पिज़्ज़ा, पास्ता, शेक, सैंडविचेज़ हैं वो तो ऑलरेडी टेस्टी है ही है, कस्टमर का रिव्यू तो बहुत अच्छा आ ही रहा है, पर साथ ही साथ हमारे को डिमांड आ रही थी कुछ नाश्ते का, ब्रेकफास्ट का कुछ लेके आइए। तो उसी के साथ हमने स्टार्ट करा है chole bhature. आप दिखा सकते हैं chole bhature. आप इधर chole bhature दिखाइए। हमारे जो छोले हैं, जो हमारे बिल्कुल कोई भी तरी नहीं है, आप देख सकते हैं, तरी नहीं दे रहे हम, छोले दे रहे हैं, प्योर छोले, मसाले वाले बिल्कुल।
मसाले वाले बहुत
आप देख सकते हैं आलू भी देख सकते हैं आप, पूरा मसाले से लटपट है पूरा अच्छे से, और इसके अंदर कोई भी तरी नहीं है, आप इसको देख सकते हैं। ये जो chole bhature आप देख रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आप इसको सोच रहे होंगे ये 70 के हैं या 80 के हैं, जो इसका रंग और रूप है इसको देख के तो ऐसे ही लग रहा है, बट ये सिर्फ और सिर्फ आप इसमें 40 रुपीज़ में पेट भर के आप इसको खा सकते हैं। और कोई भी मतलब ऐसा नहीं है कि आपकी जेब में पैसे नहीं है, ये नहीं है, मात्र 40 रुपये में आपका नाश्ता पेट भर के आप खा सकते हैं। कस्टमर आते हैं उन्हीं से रिव्यूज़ लेते हैं हम। आप कस्टमर से chole bhature का भी रिव्यूज़ लिए, मैं बिना बताए कुछ भी नहीं बोल रहा, कस्टमर हमारे को रिव्यूज़ दे रहे हैं इसलिए मैं बोल पा रहा हूँ इतना, नहीं तो मेरी कोई इतनी औकात नहीं है। कस्टमर है जो है, कस्टमर हो तो तभी हम हैं, वरना कुछ नहीं। Thank you.
Chole, वाह छोले बहुत ही जबरदस्त हैं। chole bhature खाने के जो शौकीन हैं लोग, उनके लिए आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि आज हम आए हैं दिल्ली के मशहूर पनीर वाले chole bhature खाने। और यहाँ ये हम आए हैं NIT 5 में choco divine में। एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इसका, एक बार यहाँ आए जरूर, क्यों इनके जो शेक्स हैं NIT 5 में बहुत ही मशहूर हैं। और इन्होंने अभी रिसेंटली chole bhature स्टार्ट करे हैं जो कि बहुत ही जेन्युइन रेट में है और एकदम दिल्ली वाला स्वाद देने वाले हैं आपको। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, let's go, और देखते हैं इनके छोले हैं कैसे।
दोस्तों मेरा नाम मदन ओबराय है।
मैं choco divine में पिछले 2 सालों से आ रहा हूँ। यहाँ के जो कि शेक बहुत ही टेस्टी है। मैं काफ़ी टाइम से शेक्स ट्राई कर रहा हूँ। अभी रिसेंटली इन्होंने chole bhature का काम शुरू किया है। आपको दोस्तों दिल्ली जाने की ज़रूरत नहीं है, जो कि इनके chole bhature इतने टेस्टी है, इतने टेस्टी है कि ज़्यादातर मेरा नाश्ता इन्हीं के टेबल पर होता है। और मेरी मम्मी रोज़ मुझसे लड़ती है, चिल्लाती है कि बेटा पेट खराब हो जाए। मैं कहता हूँ नहीं, मुझे chole bhature खाने हैं तो अभी की दुकान के ही खाने हैं। Thank you.
Faridabad में ऐसे chole bhature कहीं नहीं मिलेंगे। आप खा के देखो, हल्दीराम जैसे स्वाद आएगा।
तो भाई ये देखो इनके मज़ेदार छोले, छोले देखने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हैं। ये देखो गाढ़े गाढ़े एकदम छोले हैं और पतले वाले नहीं हैं जैसे दिल्ली में मिलते हैं, पुरानी दिल्ली में एकदम वैसे ही छोले लग रहे हैं भैया। और ये आलू भी वही दिल्ली वाले ही हैं भैया।
हाँ जी, हाँ जी,
क्या बात है, मसालेदार आलू और साथ में छोले, मज़ा ही आ जाने वाला है आज तो। और छोले में जो मैं देख पा रहा हूँ अदरक के लच्छे भी पड़े हुए हैं, तो अदरक के और बहुत ही बढ़िया स्वाद होने।
हाँ जी, हाँ जी।
भैया ये छोले बनते कैसे हैं थोड़ा बताएंगे? ये हमारे कारीगर साहब हैं। इन छोलों में कितने मसाले क्या क्या पड़ता है?
छोले में कम से कम 42 मसाले हैं, कम से कम 42 मसाले।
42 मसाले? अरे बाप रे। और इसमें कुछ टमाटर प्याज का भी प्रयोग होता है?
हाँ, टमाटर, प्याज, अदरक, मिर्ची, लहसुन, ये अलग से हम बना के उसको रखते हैं ग्रेवी।
अच्छा अच्छा, ये अलग से ग्रेवी जो है ये बना के रखते हैं और ये छोलों में जो ऐड होती रहती है।
बहुत अच्छा।
क्या बात है, बहुत ही जबरदस्त खुशबू आ रही है, मजा आ जाने वाला है। साथ ही में यहाँ पे रखी है हरी चटनी। तो ये चटनी किस चीज की होती है?
चटनी है पालक, पुदीना, धनिया, अदरक।
सारी बढ़िया बढ़िया चीजें इसमें, अदरक पुदीना धनिया डाल के चटनी बहुत ही जबरदस्त लग रही है।
हाँ,
इसमें दही तो नहीं मिलाते?
नहीं मिलता है।
थोड़ा सा दही मिलता है, उसी से बढ़िया फ्लेवर आता है। और ये रखी है, ये फ्राई की हुई हरी मिर्च है, तो इसी भटूरों के साथ ही दी जाती है।
हरी मिर्च फ्राई।
और ये अचार। तो चलिए छोले की तरफ, भटूरों की तरफ चलते हैं और आपको भटूरे दिखाते हैं। तो भैया ने देखो कैप और पूरा प्रिकॉशंस ले रखे हैं हाइजीन के, और जो भटूरे के हाथ से लगाएंगे इसलिए ग्लव्स पहन नहीं सकते। अब भैया भटूरा लगाओ हमारा बढ़िया से, हाथ सैनिटाइज करते रहते हो बीच बीच में,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बीच बीच में करते रहते हैं।
सैनिटाइजर भी रखा हुआ है यहाँ पे, तो पूरा ध्यान है। और ये गया हमारा भटूरा गरम गरम ऑयल में। वाह भाई वाह, look at this beautiful bhatura, जबरदस्त मस्त भटूरा, एकदम हल्दीराम की याद आ रही है मुझे तो भटूरा देख के। आप ये भटूरों के पेड़े देखो, मतलब दो भटूरे खा के आदमी आराम से झिक जाएगा, इतने बड़े बड़े पेड़े हैं। और भटूरे का साइज भी आप देख सकते हो, काफी बड़ा साइज है भटूरे का। मतलब अगर बच्चे हैं तो मेरे ख्याल दो बच्चे एक में निपट जाते होंगे,
बिल्कुल आराम से, आराम से।
दो बच्चे एक में निपट जाते हैं। और एक अडल्ट के लिए ये प्लेट बहुत ही भरपूर है। छोले बहुत ही जबरदस्त हैं इनके, मतलब देख के ही मजा आ रहा है छोले देख के। ये साथ में आलू, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया।
साथ में आलू भी है, मसाले मसाले वाले आलू हैं ये भी।
जबरदस्त।
ये साथ में आप हरी मिर्च,
ये आ गई हरी मिर्च फ्राई करी हुई मसाले वाली,
साथ में आपका अचार।
क्या बात। और ये प्याज कटी हुई, इसके बिना chole bhature में मज़ा नहीं।
इसके बिना चीज़ अधूरी है, अधूरे हैं। और ये आपकी ग्रीन चटनी।
बहुत ही बढ़िया। और हमारे भटूरे,
लगाओ चम्मच, चम्मच जो ना पूरा फुल प्लेट दिखाओ बढ़िया से।
और ये हमारे भटूरे की प्लेट हो गई रेडी।
चम्मच भी देखो आप एक बार।
चम्मच की क्वालिटी देखो आप, नॉर्मल हैवी वाली बढ़िया क्वालिटी की चम्मच है।
ये चम्मच हम हैवी वाली यूज़ करते हैं। हाँ,
तो चलो भाई, बहुत ही सुंदर प्लेट, इसको ट्राई करते हैं एक बार और आपको भी बताते हैं। अब हमारी प्लेट इतनी ज़बरदस्त लग रही है कि पूरा टोटल आप बोल नहीं सकते।
वही
ये chole bhature जो है 40 रुपए की है। ये देखो भटूरा एकदम फूला हुआ, और भटूरे के अंदर पनीर भी है, क्या बात है। मतलब थोड़ी बहुत पनीर की स्टफिंग भी है भटूरे में, और एकदम वो वाला भटूरा है, जाली वाला, नॉर्मल नहीं है जो कुछ लोग पूड़ी की तरह भटूरा बना देते हैं, वैसा भटूरा नहीं है, ये प्रॉपर भटूरा है। और ये है हमारे छोले। छोले में जो अदरक के लच्छे नजर आ रहे हैं, थोड़ा बहुत पनीर भी है। और छोले जो भैया ने बताया 42 मसालों का इन छोलों में प्रयोग होता है, तो मसालों का टेस्ट भी देखते हैं कैसा आता है छोलों में। सबसे पहले मैं छोले ही टेस्ट करूंगा भटूरों से पहले, एक बाइट लेके देखेंगे। क्या बात है, बहुत बढ़िया फ्लेवर है छोलों का। जो मसाले हैं वो अलग से ही बोल रहे हैं, गरम मसालों का भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आ रहा है, साथ में जो अदरक जो इन्होंने डाला है बहुत ही जबरदस्त फ्लेवर है। अब एक बाइट लेंगे हम भटूरे के साथ। ये देखो भटूरा पूरा खुल के बढ़िया से आ रहा है। ओए होए होए, ये देखो भटूरे में भरे छोले, साथ में ली एक प्याज, चटनी और टू गुड, मजा आ गया बॉस। 40 रुपए में I don't think आपको इस क्वालिटी के chole bhature पूरे faridabad में कहीं मिलेंगे, इनफैक्ट दिल्ली में भी। एक बाइट और लेते हैं, जबरदस्त। जो हमने चटनी ली है, ये प्याज और चटनी, इसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ रहा है। लवली, मजा आ गया।
खाओ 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 खाओ।
भाई प्लेट हो गई पूरी फिनिश, मैंने और जतिन ने मिलके पूरे खा लिए। कैसे लगे जतिन?
बहुत ही बढ़िया, जिसे कहते हैं जहर, एकदम जहर,
मजे? तुम्हारे लैंग्वेज में अगर बोले तो जहर।
जहर बिल्कुल बहुत मजेदार।
बहुत मजेदार।
मतलब हमारा पेट भरा हुआ था फिर भी पता नहीं कब में खत्म हो गए, पता ही नहीं लगा।
हम एक जगह और शूट करने के आ रहे थे और ये chole bhature हमें दिख गए, तो हमने कहा इसको ट्राई करते हैं, और फिर भी हम इतने टेस्टी थे कि फिर भी हम एक पूरे खा गए।
हाँ, पूरे खा गए हमने बस ये सोचा था कि हम वापस टेस्ट करेंगे और वीडियो शूट करके आते, पर पता ही नहीं लगा कब में खत्म हो गए।
आप भी इसी तरह chole bhature एंजॉय कर सकते हैं। सिर्फ आपको आना कहाँ है, choco divine में आना है, NIT 5 में। लोकेशन मैंने बता दी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा मैं। 40 रुपीज़ में इससे बढ़िया chole bhature कहीं नहीं मिलेंगे। एंजॉय करें, इसी तरह बच के रहें, सेफ रहें, और जहां सेफली खाना बनाया जा रहा है वहीं खाना खाएं, बाहर हर जगह नहीं खाएं, प्रिकॉशंस लें पूरी। और ये chole bhature एंजॉय करने एक बार ज़रूर आएँ। शुक्रिया।